हेलो दोस्तों वेलकूम बैक तो आर यूट्यूब चैनल नौलेज रडार तो दोस्तों मैं हूँ वियक्सिन और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल नौलेज रडार में दोस्तों काफी दिनों से मैं वीडियो नहीं बना पाड़ा था कुछ प्रॉलम्स थी तो दोस्तों अभी एक नए स्कॉलर्सीब के साथ आया हूँ जो की बहुत ही खास है और अब आपको बिल्कुल ही वेट करने की जोत नहीं होगी क्योंकि अब लगतार वीडियो आपको मिल स्कॉलर्सीब से लेटेड नौलेज से लेटेड या जो भी एजुकेशन फिल्ड से लेटेड है सबसे पहले आप तक हम पहुचा सके और आप इस काभिवत उठा सके और अच्छे से इन सब का आप दोस्तों अपने फ्रेंड्स तक सब को सेर कर सकें तो दोस्तों बिना सकें आप बोल्ट पर देखी रहें होड्र इंडिया स्कॉलर्सिब प्रोगाँ में सो बिस्कलि हुम जानते हैं इसके बारे में जस्ट डेटेल में नहीं जाएंगे, short में हम जानते हैं कि basically scholarship ये होता क्या है तो दोस्तों जो Fullerton India scholarship program है It's a CSR initiative of Fullerton India to financially support school students who face financially barriers in pursuing their education मतलग कि ये scholarship उन विद्यार्थियों के लिए उन student को support करता है जिनके पास पैसे नहीं है या जिनका आर्थिक स्थिती बिल्कुल ही सही नहीं है या जो अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पा रहे है उनको ये सबसे ज़्यादा benefit देगा और आगे की पढ़ाई कर पाए है So the scholarship program aims at helping underdeveloped students और class 9 to 12 from Guwahati, Johart, Debruggar in the state of Assam So basically air scholarship उन students के लिए है जो की class 9 और 12 में है और साथी साथ ये Assam states के ये तीन जगों पर जो रहते हैं वहां के resident है तो ही इसको अपलाई कर सकते हैं यानि कि वह Guwahati के रहने वाले हैं, Johart के रहने वाले हैं या Debruggar तो इसको अपलाई कर सकते हैं So Fullerton India has been serving the under bank and on bank population with its financial services So basically अपने financial services से उन साथे students को ये help करता है अब दोस्तों हम जानते हैं इसका deadline क्या है deadline इसका 15 February 2020 से यानि 15 February 2020 का deadline है eligibility मतलब योगेता आप इसको अपलाई कर सकते हैं या नहीं So students in class 9-12, जो भी students class 9-12 में हैं वो इसको अपलाई कर सकते हैं साथ ही साथ ध्यान में रखना है कि at least 60% marks in previous class मतलब कि आप जो class में हैं इससे पहले बारे class में जो भी आप कर माविश रहे थे हैं कम से कम 7% रहना चाहिए तब ही आप इसको अपलाई कर सकते हैं साथ ही साथ ध्यान रखना है कि आपके family income यानि कि आपके परिवार की जो वार्सिक अंदनी है वो चार लाक रूपय होना चाहिए या उससे कम होना चाहिए less than or equal to 4 lakh rupees होना चाहिए annual income आपके family का तब ही आप इसको अपलाई कर सकते हैं यह open only for students from Gohati, Johart and Debrugary in Assam estates मतलब कि जो Assam estates में Gohati में है, Johart में है या फिर Debrugary में है वही इसको अपलाई कर सकते हैं scholarship amount 10,000 मतलब यह 10,000 का scholarship है जो आपका scholarship amount मिलेगा वह होगा 10,000 का आपको छातिवरिती इसको मिली आपको दोस्तों अब हम जानते हैं कि selection process क्या है तो selection process में सबसे पहले screening होगा मतलब कि जो भी आप scholarship form submit किये है on the basis of merit and financial need उसका screening से होके जाएगा तब आपका form select होगा फिर उसके बाद टेलिफोनिक interview for further short listing of candidates इसके बाद टेलिफोनिक interview हो सकता है जब आपका application select हो जाता है और इसके बाद face to face interview भी हो सकता है final selection के लिए बट अगर यह जूरत पड़ा तब इसके बाद है मतलब face to face interview हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है लेकिन एक टेलिफोनिक interview जरूर होगा आप जानते हैं कि documents क्या-क्या documents लगेंगे इस form को fill up करते समय जो documents लगेंगे वो कुछ इस तरह से है photo identity proof मतलब कि आपका कोई identity proof होना चाहिए उसका photo address proof होना चाहिए income proof होना चाहिए proof of admission मतलब कि आप किस school में है admission लिये है उसका receipt होना चाहिए आपके पास साथी साथ current academic year fee receipt मतलब अभी आप किस year में है उसका fee receipt भी यह आपको documents requirement में है साथी साथ previous class mark seat मतलब पिछले class का जो mark seat है वो लगेगा और साथी साथ passport size photograph तो दोस्तों ये थे सारे details इस scholarship से लेटेड़ अगर इसके अलावा भी और भी कोई आपको कोई question है, query है या और कोई problem है तो आप comment में जाईए, comment box में comment करते हमें बताइएगा हम हमेशा आपकी help करने के लिए ततपर रहते हैं और हमेशा आपकी help करने के लिए आगे हम रहेंगे दोस्तों इसका जो link है form fill up का वो मैं description में दे दूँगा वहाँ जाके इसको apply कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो अच्छा लागा अगर आपको लगता है कि ऐसे scholarship अपने दोस्तों तक मिलना चाहिए तो दोस्तों share कीजिए दिल खोल कर जितना हो सके और सब को इस scholarship का लुप्त उनको उठाने दीजिए दोस्तों तो दोस्तों तिल देन वीबेक सिंग साइनिंग आफ थैंक यू कर दोस्तों है